Hello students, today we are going to solve exercise 2.2 of polynomials, chapter number 2 and class 10th. So the question number 1 is find the zeros of the polynomials and verify the relationship between zeros and coefficient. यहाँ पर आपको कुछ पॉलिनोमियल दी हैं, पहले आपको इनको जीरोज फाइंड करने हैं और जीरोज फाइंड करने के बाद उन जो पॉलिनोमियल के कोफिशिएंट हैं और जो भी जीरोज फाइंड किए हैं उन दोनों के बीच में एक रिलेशन होता है, उसको वेरीफाई करना है। ये मैं आपको बता चुका हूँ कॉन्सेप्ट्स में, जो सब पॉलिनोमियल की सबसे पहली वीडियोस थी उसमें दिखा बताया था आपको कि कॉन्सेप्ट क्या होता है, यानी कोफिशिएंट क्या होते हैं, जीरोज क्या होते हैं, उनके बीच रिलेशनशिप कैसे वेरीफाई करते हैं। So let us solve question number one and the part is here. हमने चूज किया है पार्ट नंबर थर्ड। तो पार्ट नंबर थर्ड में आप देख रहे हैं पॉलिनोमियल लिखिए six x square minus seven x. ये पॉलिनोमियल का ऑर्डर कुछ ठीक नहीं है, इसको a x square plus b x plus c की फॉर्म में हम लिखेंगे तो माइनस सेवन एक्स को पहले लिखेंगे क्योंकि एक्स वाला टर्म बीच में आता है, पहले एक्स स्क्वायर वाला टर्म आता है, फिर एक्स वाला, फिर कॉन्स्टेंट नंबर आता है। क्वेश्चन आपको किसी भी तरीके से दिया होता है लेकिन आपको उसको अरेंज करना है। तो हमने अरेंज किया और अरेंज करने के बाद में हम इसको फैक्टराइज करेंगे, जैसे क्लास नाइन्थ में आपने किया था, मिडिल टर्म को एक्सप्लिट किया था और मिडिल टर्म को एक्सप्लिट करने के लिए हमने सिक्स और थ्री का जब मल्टीप्लाई किया तो माइनस एटीन आता है और माइनस एटीन के दो फैक्टर करेंगे माइनस नाइन और प्लस टू, जिनको ऐड करके माइनस सेवन आएगा। तो उसके बाद हमने माइनस सेवन एक्स के दो पार्ट हो गए, minus nine x plus two x, और फिर फर्स्ट टू पार्ट में से कॉमन लिया थ्री एक्स और सेकंड टू पार्ट में कॉमन कुछ नहीं है इसलिए वहाँ से वन कॉमन लेंगे और फाइनली हमारे फैक्टर आ जाएंगे six x square minus three minus seven x के फैक्टर होंगे टू एक्स माइनस थ्री, दूसरा फैक्टर होगा two three x plus one. फिर दोनों फैक्टर को जो भी लीनियर फैक्टर आए हैं दोनों फैक्टर को इक्वल जीरो करेंगे। फर्स्ट फैक्टर को इक्वल जीरो करेंगे two x minus three equal zero, तो two x equal positive three हो जाएगा और x equal three by two. दूसरा फैक्टर है three x plus one equal zero करेंगे तो थ्री एक्स इक्वल हो जाएगा माइनस वन और एक्स हो जाएगा x equal minus one upon three. ये हमने दो जीरो फाइंड किए। अब हम आगे लिखेंगे so the zeros of the polynomial six x square minus three minus seven x are three upon two और माइनस वन अपॉन थ्री। ये दो जीरो हम फाइंड कर चुके हैं। अब हम करेंगे वेरिफिकेशन, तो हम लिखेंगे verification the relation between zeros and coefficient. सबसे पहले हम जीरोज लिखेंगे। हमारे पास जीरोज है अल्फा और बीटा, दो जीरोज होते हैं तो अल्फा की वैल्यू है थ्री बाई टू और बीटा की वैल्यू है one minus one by three. अब कोफिशिएंट लिखेंगे। कोफिशिएंट आप देखेंगे जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो ए होता है तो ए की वैल्यू सिक्स, एक्स का कोफिशिएंट बी होता है तो बी की वैल्यू माइनस सेवन और सी यानी कांस्टेंट टर्म माइनस थ्री। अब हम क्या करेंगे, पहले सम ऑफ जीरोज फाइंड करेंगे। तो सम ऑफ जीरोज है हमारा अल्फा प्लस बीटा, दोनों जीरो का सम करेंगे three upon two plus minus one upon three, तो ये निगेटिव माइनस हो जाएगा तो three upon two minus one upon three हो जाएगा। एलसीएम लेकर सोल्व करेंगे तो आएगा सेवन अपॉन सिक्स, यानी सम ऑफ जीरोज हमारा आता है सेवन अपॉन सिक्स। ये हम कह सकते हैं alpha plus beta equal seven upon six. फिर हम करेंगे product of zeros. Product of zeros में अल्फा बीटा दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और बचेगा माइनस वन अपॉन टू। तो हम कह सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ जीरोज या अल्फा बीटा की वैल्यू है माइनस वन अपॉन टू। उसके बाद हम फाइंड करेंगे माइनस के साथ कोफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन में coefficient of x square, minus के साथ माइनस बी अपॉन ए, तो माइनस के साथ बी की वैल्यू ऑलरेडी माइनस में है तो डबल माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा पॉजिटिव, और अपॉन में ए की वैल्यू है सिक्स तो वैल्यू आएगी B seven upon six. Next है हमारा constant term upon coefficient of x square, तो कांस्टेंट टर्म सी और coefficient of x square a, तो सी अपॉन ए की वैल्यू होगी माइनस थ्री अपॉन सिक्स, तो माइनस थ्री अपॉन सिक्स होगी तो माइनस वन अपॉन टू। अब हम देखेंगे कि जो सम ऑफ जीरोज है यानी अल्फा प्लस बीटा है वो माइनस बी अपॉन ए के इक्वल है, ये भी सेवन अपॉन सिक्स है और ये भी सेवन अपॉन सिक्स है। फिर हम देखेंगे कि जो हमारा प्रोडक्ट ऑफ जीरोज है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज है माइनस वन अपॉन टू, ये अल्फा बीटा इक्वल है सी अपॉन ए के। तो हम यहाँ से देख सकते हैं, ये मैंने मैच भी किया है कि जो ये माइनस वन ये इसके इक्वल है, यानी यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो अल्फा और बीटा है वो सी अल्फा बीटा सी के इक्वल है, और जो अल्फा बीटा है अल्फा प्लस बीटा है वो माइनस बी अपॉन ए के इक्वल है, जैसे यहाँ पर seven upon six seven upon six के इक्वल है। तो अब हम राइट कर सकते हैं hence alpha plus beta equal minus b upon a and alpha beta equal c upon a, और यही हमें वेरीफाई करना था, तो the relation is verified. Next question देखते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका four u square plus eight u. ये जो पॉलिनोमियल है ये a x square plus b x type की है, इसमें कांस्टेंट टर्म नहीं है। तो इसको सोल्व करने का मेथड थोड़ा डिफरेंट है। जब टू टर्म हमारे पास होते हैं तो हम क्या तो कॉमन लेते हैं या उसमें आइडेंटिटी का यूज करते हैं। तो यहाँ हम कॉमन आसानी से ले सकते हैं, तो फोर you common लिया, u plus two, u plus two, तो यहाँ दो फैक्टर बन गए फोर you और you plus two, आसानी से बन जाएंगे। इसमें स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि इसको कैसे मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे, कैसे करें, तो ये तो सिंपल है, टू टर्म वाला हमारे पास पॉलिनोमियल है तो हम उसको कॉमन ले लेंगे या उसमें identity a square minus b square का यूज करेंगे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर हम कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पर दो फैक्टर हुए four u and u plus two. First factor को इक्वल जीरो किया तो यू की वैल्यू आ जाती है जीरो बाई फोर, यानी u equal zero. Second factor u plus two को इक्वल जीरो किया तो यू की वैल्यू आएगी माइनस टू। तो इस तरह से हमारे पास जीरो होंगे, सो the zero जो four u square plus eight u के दो जीरो हमारे पास होंगे, एक जीरो होगा और एक माइनस टू।
अब हम क्या करेंगे? Verification of the relation between zeros and coefficient. पहले जीरोज हमारे पास क्या है? अल्फा इक्वल जीरो है और बीटा इक्वल माइनस टू है। उसके बाद कोफिशिएंट ए यानी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट फोर है और बी यानी एक्स का कोफिशिएंट एट है। तो सॉरी यहाँ पर ए एक्स नहीं है, यू का you square का कोफिशिएंट ए एंड you का कोफिशिएंट बी। तो यू का कोफिशिएंट है फोर, अल्फा ए इक्वल हुआ फोर और बी इक्वल हुआ एट। अब हम देखेंगे सी, सी यानी कांस्टेंट टर्म। तो कांस्टेंट टर्म तो हमारे पास है ही नहीं, तो कांस्टेंट टर्म की वैल्यू जीरो। तो ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ये ए की वैल्यू है और ये बी की वैल्यू है, सी की वैल्यू नहीं है तो सी इक्वल जीरो। अब हम क्या करेंगे, वैल्यू वही पुट करेंगे, पहले अल्फा प्लस बीटा यानी सम ऑफ जीरो निकालेंगे, जो आएगा जीरो प्लस माइनस टू यानी माइनस टू आएगा। फिर अल्फा बीटा निकालेंगे, अल्फा बीटा की वैल्यू जीरो की माइनस टू से मल्टीप्लाई होगी तो जीरो आ जाएगा। फिर निकालेंगे minus b upon a, minus b और ए की वैल्यू रखेंगे तो माइनस एट अपॉन फोर, ये माइनस टू आ जाएगा। फिर सी अपॉन ए की वैल्यू निकालेंगे जो आएगा जीरो बाई फोर, क्योंकि सी की वैल्यू जीरो है तो जीरो बाई फोर और ये आ जाएगा जीरो। अब हम यहाँ चेक करते हैं कि ये, ये जो माइनस अल्फा प्लस बीटा की जो वैल्यू है वो माइनस बी अपॉन ए की वैल्यू से मैच होती है, तो हम कह सकते हैं कि जो अल्फा प्लस बीटा है वो माइनस बी अपॉन ए के इक्वल होता है। और यहाँ देख रहे हैं आप अल्फा बीटा की वैल्यू सी अपॉन ए के इक्वल है, यानी alpha beta c upon a के इक्वल है। तो हम राइट कर सकते हैं नीचे, we find that alpha plus beta equal minus b upon a and alpha beta equal c upon a. तो हेंस द रिलेशनशिप या relation is verified. Okay students, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास fifth part, first question first question का फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट है टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। तो ये a x square minus c की फॉर्म में है, इसमें टू टर्म दिए हुए हैं और हम इसको देख सकते हैं यहाँ पर कि हम इसमें कॉमन नहीं ले सकते। कॉमन नहीं लेंगे तो आइडेंटिटी यूज होगी। कौन सी आइडेंटिटी यूज होगी? A square minus b square. T, T square है वो टी का स्क्वायर हो जाएगा और माइनस फिफ्टीन जो है फिफ्टीन रूट फिफ्टीन का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर आइडेंटिटी यूज हुई a square minus b square equal a plus b और ए माइनस बी। इसके दो फैक्टर होते हैं, ए प्लस बी यानी टी प्लस रूट फिफ्टीन और दूसरा टी माइनस रूट फिफ्टीन। एक इंपॉर्टेंट बात मैं बता रहा हूँ स्टूडेंट, यहाँ पर ध्यान दें, अगर माइनस की जगह प्लस आ गया, टी स्क्वायर प्लस फिफ्टीन आ गया, तो पहले आप कॉमन चेक करेंगे, कॉमन नहीं ले पाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे identity a square minus b square वो भी यूज नहीं होगी क्योंकि प्लस आया है, और प्लस आया है तो फिर हम इस पॉलिनोमियल के जीरोज फाइंड नहीं कर पाएंगे। तो तुम हम लिख देंगे this polynomial can not be factorised, so we can not find the zeros. Clear students? लेकिन वो तब होगा जब देखेंगे, अभी तो यहाँ पर हमने फैक्टराइज कर दिया।
तो there are two factor, first factor को जीरो के इक्वल किया तो टी की वैल्यू आती है माइनस रूट फिफ्टीन, क्योंकि t plus root fifteen equal zero, root fifteen उधर जाएगा तो माइनस रूट फिफ्टीन। दूसरा है t minus root fifteen equal zero, तो फिफ्टीन दूसरी साइड जाएगा तो t, t equal root fifteen. तो हमारे पास so the zeros are t square minus fifteen are minus root fifteen and plus root fifteen. अब वेरिफिकेशन भी करना है, तो verification the relation between zeros and coefficient. तो पहले हम क्या लिखेंगे, अल्फा जीरोज क्या है हमारे पास, अल्फा की वैल्यू है माइनस रूट फिफ्टीन और बीटा की वैल्यू है रूट फिफ्टीन। यहाँ पर मैंने बी लिख दिया है तो आप इसको बीटा कर लेंगे। ओके स्टूडेंट्स, ये आप इसको बीटा कर लेंगे, तो बीटा की वैल्यू है रूट फिफ्टीन। ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स, बी नहीं है, बी को बीटा मानना है, बीटा करेंगे इसको, बीटा इक्वल रूट फिफ्टीन। उसके बाद है कोफिशिएंट ए यानी को एक्स स्क्वायर का, यानी टी स्क्वायर का कोफिशिएंट है वन, तो ए की वैल्यू हुई वन। बी यानी टी का कोफिशिएंट नहीं है इसलिए जीरो लिखेंगे, और कांस्टेंट टर्म है तो सी की वैल्यू माइनस फिफ्टीन। ये आपको देखना है, यहाँ पर इस पॉलिनोमियल में देखना है, तो ये सभी वैल्यू आपको यहाँ से मिलेंगी। क्लियर स्टूडेंट, अब अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकालेंगे तो minus root fifteen plus root fifteen दोनों कैंसिल हो जाएंगे, जीरो आएगा। अल्फा बीटा की वैल्यू निकालेंगे minus root fifteen into root fifteen, तो माइनस छोड़कर दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगा। उसके बाद माइनस बी अपॉन ए की वैल्यू निकालेंगे, माइनस बी यानी जीरो है तो जीरो अपॉन वन जीरो आएगा। सी अपॉन ए यानी सी की वैल्यू माइनस फिफ्टीन है तो माइनस फिफ्टीन अपॉन वन यानी माइनस फिफ्टीन। अब आप देख रहे हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर ये मैच होता है इससे और ये मैच होता है इससे, तो हम कह सकते हैं alpha plus beta minus B upon A के इक्वल है और alpha beta C upon A के इक्वल है। Clear students, so we find alpha plus beta equal minus b upon a and alpha beta equal c upon a, hence the relation is verified. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर टू। इसमें क्या करना है students, find the polynomials, polynomial find करनी है if sum of the zeros and product of the zeros are given. ध्यान देंगे स्टूडेंट, यहाँ पर आपको sum of zeros and product of zeros दिए हैं, ना कि जीरोज दिए हैं। तो अगर आपको जीरोज दिए होंगे तो आपको सम ऑफ जीरोज और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज फाइंड करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर already sum of zeros and product of zeros दिए हैं। सो हम लेते हैं first part, given sum of zeros equal one upon four and product of zeros equal minus one. तो रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल क्या होती है, मैंने आपको बताया था x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. तो x square minus sum of zeros है one upon four into x plus minus one, तो ये हो जाएगा x square minus one upon four x minus one. अब क्या कर सकते हैं, अपॉन में फोर है तो पूरी पॉलिनोमियल को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा और यहाँ फोर वन जा फोर, तो ये पॉलिनोमियल होगी आपकी नेक्स्ट है आपका सेकंड पार्ट, रूट टू और one upon three. Root two है sum of zeros, given sum of zeros equal root two and product of zeros equal one upon three. तो रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगी x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. तो वैल्यू रख देंगे x square minus root two x plus one upon three. Upon में थ्री को कैंसिल करने के लिए पूरी पॉलिनोमियल को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो three x square minus three root two x plus one, ये पॉलिनोमियल मिल जाएगी आपको। नेक्स्ट है आपका सम ऑफ जीरोज दिया है जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज दिया है रूट फाइव। मैं फिर बता रहा हूँ स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको जीरोज नहीं दिए हैं, सम ऑफ जीरोज दिया है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। तो आप ये नहीं, बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, इनको मान लेते हैं जीरोज और फिर अगेन इनका सम ऑफ जीरोज कर लेते हैं और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, जो कि रॉन्ग हो जाता है आंसर। यहाँ ऑलरेडी आपको sum of zeros and product of zeros given है। तो required polynomial x square minus sum of zeros into x plus product of zeros, value रखी तो x square minus zero into x plus root fifteen, zero x minus zero x तीनों मिलकर जीरो हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, तो बचेगा प्लस रूट फिफ्टीन। तो x square plus root fifteen, sorry fifteen नहीं है यहाँ पर फाइव है, ये फिफ्टीन है ये स्टूडेंट, इसको आप फाइव कर लेंगे, इसको आप क्या कर लेंगे फाइव, रूट फाइव कर लेंगे, रूट फाइव, क्लियर। तो पॉलिनोमियल हो जाएगी x square plus root five, यानी x square plus root five. Again student next question है आपका, सम ऑफ जीरोज दिया है minus one upon four and product of zeros दिया है one upon four. Value put करेंगे students, required quadratic polynomial equal x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. Sum of zeros यानी minus one upon four put करेंगे और product of zeros one upon four, double negative minus हो जाएगा तो प्लस में आ जाएगा, तो x square plus one upon four x plus one upon four. ये जो माइनस का साइन है ये आपको ध्यान रखना है, एक तो फॉर्मूले में माइनस है, दूसरा सम ऑफ जीरोज के साथ माइनस है, तो दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे। तो पॉलिनोमियल आ जाएगी x square plus one upon four x plus one upon four. Four cancel करने के लिए पूरी पॉलिनोमियल को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ फोर से फोर कैंसिल, प्लस एक्स बचेगा, यहाँ प्लस फोर से फोर कैंसिल, वन बचेगा, तो रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल होगी four x square plus x plus one. तो इस तरह आपका ये एक्सरसाइज 2.2 कंप्लीट होती है स्टूडेंट्स। आप इसे अपनी नोटबुक में सोल्व कर सकते हैं और एक्सरसाइज कंप्लीट कर लेंगे।